So hey guys, welcome back to my new video. So guys, आज के इस video में आपको बताऊंगा कि आप किस तरह से अपने YouTube channel के लिए एक professional banner बना सकते हो। तो यार YouTube channel का लुक बैनर से ही निकलता है। अगर आपके YouTube channel में बैनर काफ़ी ज़्यादा अच्छा सेट रहेगा तो आपका YouTube channel professional लगेगा। सो इसीलिए मैं इस video में आपको बताऊंगा कि आप किस तरह से अपने YouTube channel के लिए professional banner बना सकते हो ताकि आपका YouTube channel काफ़ी ज़्यादा प्रोफेशनल लगे। सर वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल होने वाला है, सो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देख लेना। तो यार वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। तो यार चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि आप किस तरह से अपने YouTube channel के लिए एक professional banner बना सकते हो। तो यार चलिए let's go.
तो यार सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में पिक्सल लैब ऐप को ओपन करना है। ओपन करने के बाद गाइज यहाँ पर आपको क्लिक करना है। Then यहाँ से आपको अपनी गैलरी में से वो फ़ोटो ले लेना है। तो इस इमेज का लिंक मैं इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो आप वहाँ से जाकर इसको डाउनलोड कर लेना। Then guys आपको यहाँ एनहेंस में आना है और यहाँ पर आपको इसके कॉन्ट्रास्ट को सेलेक्ट करना है और इसको फुल कर देना। जैसे फुल करोगे पीछे का बैकग्राउंड वाइट वाइट हो जाएगा। तो इसको क्या करना है, यहाँ पर आना है और यहाँ पर स्पेस आ रहा है तो इसको सेलेक्ट करना है और यहाँ पर इसको फिल करके यहाँ पर इसको ब्लैक कलर कर देना है। ब्लैक कलर करने के बाद गाइज यहाँ पर इसको ओके कर देना है। Then यहाँ पर ये ब्लैक हो जाएगा और इसको लॉक कर देना ताकि इधर उधर घसके ना, और इसको सेव कर लेना है अच्छी क्वालिटी में। तो यहाँ पर मैं सेव कर लेता हूँ। सो सेव करने के बाद गाइज आपको क्या करना होगा, यहाँ पर प्लस के आइकन पर क्लिक करना है। Then यहाँ आपको इस इमेज को अपनी गैलरी से उठा लेना है। उठाने के बाद गाइज इसको ओके करना है। Then यहाँ पर आपको क्लिक करना है और ऊपर वाले उस ब्लैक कलर को यहाँ पर रिमूव कर देना है। रिमूव करने के बाद गाइज अब आपको क्या करना होगा, अपने गैलरी से एक फ़ोटो लेना है जो यहाँ पर आप लगाना चाहते हो। तो अपने यूट्यूब चैनल का लोगो ले सकते हो। तो गाइज यहाँ पर मैंने अपने यूट्यूब चैनल का लोगो ले लिया। तो इसको क्या करना, अच्छी तरह से यहाँ पर एडजस्ट कर लेना है। सो देख सकते हो काफ़ी अच्छी तरह से इसको एडजस्ट करना। तो मैं कुछ अच्छी तरह से यहाँ पर एडजस्ट कर लिया हूँ। एडजस्ट करने के बाद गाइज अब आपको क्या करना होगा, यहाँ पर क्लिक करना और यहाँ पर स्पेस ले लेना है ये, और इसको क्या करना है, यहाँ पर ब्लैक कलर कर देना है। तो यहाँ पर मैं जूम आउट करता हूँ और इसको मैं अच्छी तरह से यहाँ पर एडजस्ट पहले कर लेता हूँ। Then उसके बाद यहाँ पर मैं इसको ब्लैक कलर कर देता हूँ और इसको अच्छी तरह से यहाँ पर मैं थोड़ा रोटेट करता हूँ और उसके बाद यहाँ पर मैं इसको एडजस्ट कर लेता हूँ। Then guys फिर से आपको इसका कॉपी कर लेना है और यहाँ पर दूसरे लेयर को भी आपको इस साइड से भी यहाँ पर आपको इसको एडजस्ट करना होगा। सो ये एडजस्ट हो चुका है। Then इसको क्या करना है, यहाँ पर लॉक कर देना। लॉक करने के बाद ताकि इधर इधर उधर घस के ना, तो गाइज लॉक करने के बाद गाइज यहाँ पर इसको कॉपी सेलेक्ट करके कॉपी कर लेना है।
ये दूसरा आ जाएगा। तो यहाँ पर इसको दूसरी तरफ से यहाँ पर इसको रख देना है। रखने के बाद गाइज कुछ इस तरह से यहाँ पर शो होगा। तो अब इसको यहाँ पर हाइड करना चाहते हो तो एक वाइट कलर लेना है और इसको कुछ इस तरह से सेट कर देना है। Then दूसरा वाइट कलर लेना और कुछ इस तरह से इसको सेट कर देना है ताकि आपको एडिटिंग करने में काफ़ी अच्छा फील हो। सो गाइज एक और यहाँ पर स्पेस लेना है और इसको कुछ इस तरह से एडजस्ट कर लेना अच्छी तरह से। आपको पता होना चाहिए कि ये अच्छी तरह से यहाँ पर प्रॉपरली एडजस्ट हो रहा हो। तो मैं क्या करता हूँ, सबको यहाँ पर अच्छी तरह से एडजस्ट करके उसके बाद यहाँ पर मैं इन यहाँ पर क्लिक करता हूँ और इन सबको अनहाइड कर देता हूँ, यानी कि सबको हाइड करके आपको दिखा दे पीछे का जो बैकग्राउंड है वो मेरा सही है या फिर नहीं, या फिर आगे का बैकग्राउंड उसको कहीं दाब तो नहीं दिया है। तो गाइज देख सकते हो ये पीछे का बैकग्राउंड है ब्लैक कलर। तो गाइज यहाँ पर प्रॉपरली सब कुछ सही है और इसको अच्छी तरह से एडजस्ट कर लेना है। और यहाँ पर मैं इसको सबको अनहाइड कर देता हूँ। तो गाइज यहाँ पर ये मेरा पिक बनकर तैयार हो गया है। तो अब मुझे क्या करना होगा, टेक्स्ट लेना है, अपने चैनल का नाम लिखना है। सो यहाँ पर आपको टेक्स्ट ले लेना और अपने चैनल का नाम यहाँ पर लिख देना है। सो यहाँ पर मैं अपने चैनल का नाम टाइप कर देता हूँ। तो टाइप करने के बाद यहाँ पर ओके करना है। Then यहाँ पर इसका साइज़ थोड़ा बड़ा कर लेना और इसका कलर वाइट कर देना। ब्लैक में वाइट काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है देखने में, सो वाइट कर लेना है। और यहाँ पर फॉन्ट में आना है। फॉन्ट में आने के बाद गाइज आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको इस फॉन्ट का लिंक मिल जाएगा जो यहाँ पर मैं यूज कर रहा हूँ, तो वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर लेना। जो जो फॉन्ट यहाँ पर मैं यूज करूँगा सभी का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहाँ से अच्छी तरह से डाउनलोड कर लेना। तो यहाँ पर इसको सेलेक्ट करना है और यहाँ पर मैं इसको लॉक कर देता ताकि इधर उधर घसके ना। सो उसके बाद गाइज यहाँ पर फिर से टेक्स्ट लेना है और यहाँ पर इसको आप जो जो अपने चैनल पर बता रहे हो, दिखा रहे हो, उसको यहाँ पर लिख लेना है। और यहाँ पर इसको ओके करके इसका भी फ़ॉन्ट यहाँ पर आपको चेंज कर लेना है। सो यहाँ पर मैं इस फ़ॉन्ट को कुछ इस तरह का फ़ॉन्ट यहाँ पर मैं इसमें लगाना चाहता हूँ। सो गाइस काफ़ी बेहतर फ़ॉन्ट ये है, तो मैं इसीलिए इस फ़ॉन्ट को यहाँ पर पिक किया हूँ। और इसका कलर वाइट कर लेना। वाइट करने के बाद गाइज यहाँ पर मैं वाइट कर लेता हूँ। वाइट करने के बाद इसका साइज़ छोटा करके और मैं पिक को यहाँ पर थोड़ा जूम कर लेता हूँ और उसके बाद इसको साइज़ को सेट करने में काफ़ी मदद मिलेगा। सो यहाँ पर मैं पिक को जूम करके इसके साइज़ को अच्छी तरह से आपको छोटा कर लेना है। Then यहाँ पर ये हो गया है और दूसरा टेक्स्ट लेना है और यहाँ पर आपको फॉलो बटन यहाँ पर आपको लिखना है। तो मैं यहाँ पर फॉलो करता हूँ, फॉलो मी लिख करके नीचे में इसको सही से एडजस्ट कर लूँगा। पहले मैं इसका फ़ॉन्ट चेंज कर देता हूँ। तो गाइज लॉक करने के बाद आपको पता हो, तो गाइज आपको क्या करना हो, सभी को लॉक करते जाना है। जो जो यहाँ पर आप लगाओगे सभी को यहाँ पर आपको लॉक करते जाना है।
तो गाइज यहाँ पर मैं उसका फ़ॉन्ट ले लेता हूँ। फ़ॉन्ट लेने के बाद गाइज यहाँ पर मैं इसका कलर वाइट कर लेता हूँ। Then इसका साइज़ थोड़ा छोटा कर लेता हूँ और इसके बाद इसे अच्छी तरह से यहाँ पर एडजस्ट कर लेता हूँ थोड़ा इस साइड से, और इधर सोशल मीडिया का आइकन आ जाएगा। सो यहाँ पर फिर से मैं एक टेक्स्ट लेता हूँ और यहाँ पर जो मन चाहे वो यहाँ पर मैं टाइप करता हूँ। और इसके बाद मेरे फ़ॉन्ट में यहाँ पर ये फीचर है कि आप उससे सोशल मीडिया का आइकन बना सकते हो। तो यहाँ पर मेरा फेसबुक, यूट्यूब, ट्विटर ये सब बन चुका है। तो मैं इसका कलर यहाँ पर वाइट कर लेता हूँ। वाइट करने के बाद गाइस इसको अच्छी तरह से यहाँ पर आपको सेट कर लेना है। तो यहाँ पर मैं इसके बीच में थोड़ा स्पेस दे देता हूँ और इसको अच्छी तरह से यहाँ पर मैं सेट कर लिया हूँ। सेट करने के बाद फॉलो बटन को यहाँ पर थोड़ा अच्छी तरह से खिसका कर सेट कर लेना। Then यहाँ पर गाइज ये मेरा ये बैनर बनकर तैयार हो चुका है। तो इसको अच्छी तरह से यहाँ पर देख सकते हो और इसको यहाँ पर आपको सेव कर लेना है हाई क्वालिटी में, बिल्कुल अल्ट्रा क्वालिटी यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है और यहाँ पर इसको सेव कर लेना। Then guys आपको अपने यूट्यूब चैनल के अंदर आना है और आने के बाद गाइज आपको अपने चैनल के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको एडिट चैनल पर क्लिक कर देना है। Then guys यहाँ पर आपको बैनर का आइकन दिखाई देगा तो इस पर क्लिक करना है। यानी यहाँ पर चूज फ्रॉम कैमरा पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको वो पिक ले लेना है और इसको अच्छी तरह से यहाँ पर एडजस्ट कर लेना है। सो यहाँ पर मैं इसका अच्छी तरह से यहाँ पर मैं इसको एडजस्ट कर लिया हूँ और इसको यहाँ पर सेव कर देना है। सेव करने के बाद थोड़ा वेट करना है और यहाँ पर ये इमेज सेव हो चुका है। सो गाइज आप कुछ इस तरह से यहाँ पर बैनर ऐड कर सकते हो, तो काफ़ी ज़्यादा प्रोफेशनल दिख रहा है।
तो यार I hope कि वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग और हेल्पफुल लगा हो। तो गाइज हो सके तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और इस वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ भी ज़रूर शेयर कर देना ताकि उन्हें पता चले और वो भी कुछ इस तरह से बैनर बना सके। तो यार आज के इस वीडियो में इतना ही बस, मिलते हैं एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।